Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में एक अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, किस स्पेस एजेंसी ने मार्च 2020 मंगल मिशन लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं नासा, सीएनएसए, इसरो या जाक्सा। तो अभी नासा ने मार्च 2020 मंगल मिशन लॉन्च किया है। इस मिशन में परसेवरेंस रोवर को मार्स की सतह पर भेजा जाएगा और इसी दौरान मार्स पर नासा एक हेलीकॉप्टर को भी उड़ाएगा जिसका नाम है इंजीन्यूटी। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए नासा सही है। नासा यूएसए की एक स्पेस एजेंसी है जिसका फुल फॉर्म है the National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। इसका headquarter Washington DC United States में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीआरए ने एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? ऑप्शंस हैं रमेश बाबू, वरुण श्रीधर, एन सी रमन या सचिन अवस्थी। तो आईसीआरए ने एन सी रमन को एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। आईसीआरए का फुल फॉर्म है information and credit rating agency. ये एक रेटिंग एजेंसी है जैसे मूडीज़ है। ये एक भारतीय रेटिंग एजेंसी है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और अभी तक इसके सीईओ नरेश टक्कर थे और आईसीआरए की ऑनर कंपनी मूडीज़ कॉरपोरेशन ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी रिपोर्ट के अनुसार कोविड नाइन्टीन के कारण दक्षिण एशिया के 2.2 करोड़ बच्चे प्रारंभिक शिक्षा से वंचित हुए हैं? ऑप्शंस हैं यूनेस्को, डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ या वर्ल्ड बैंक। तो यूनिसेफ के रिपोर्ट के अनुसार कोविड नाइन्टीन के कारण दक्षिण एशिया के 2.2 करोड़ बच्चे प्रारंभिक शिक्षा से वंचित हुए हैं। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। यूनिसेफ का फुल फॉर्म होता है the United Nations Children's Fund. ये एक यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी है। इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को न्यूयॉर्क में हुई थी। इसके हेडक्वार्टर यूनाइटेड नेशंस न्यूयॉर्क में है और वर्तमान में इसके हेड हेनरिएटा फोरे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिलों में सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? ऑप्शंस हैं बहराइच, बीजापुर, इंदौर या वाराणसी। तो बीजापुर नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिलों की सूची में शीर्ष पर रहा है। इस सूची में स्वास्थ्य, पोषण और शिक्षा के क्षेत्रों में प्रोग्रेस और परफॉर्म के अनुसार इसमें स्थान दिया गया है। बीजापुर छत्तीसगढ़ का एक जिला है। दूसरे स्थान पर मेघालय का री भोई जिला है और तीसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश का जिला बहराइच है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं हार्दिक सतीश चंद्र शाह, नृपेंद्र मिश्रा, राजीव टोपनो या राजीव गौबा। तो प्रधानमंत्री कार्यालय में उप सचिव रहे हार्दिक सतीश चंद्र शाह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव बनाया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। हार्दिक सतीश चंद्र शाह 2010 बैच के गुजरात कैडर के आईएएस ऑफिसर हैं। इसमें और ऑप्शंस की बात की जाए तो नृपेंद्र मिश्रा नरेंद्र मोदी के मुख्य सचिव हैं और राजीव टोपनो हार्दिक सतीश चंद्र शाह से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी सचिव थे और राजीव गौबा वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव हैं। ये इससे पहले भारत के गृह सचिव भी रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सोनम शेरिंग लेप्चा का निधन हुआ, ये क्या थे? ऑप्शंस हैं तार वादक, लोक संगीतकार, बांसुरी वादक या निर्देशक। तो सोनम शेरिंग लेप्चा लोक संगीतकार थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ये पश्चिम बंगाल के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 28 जुलाई, 29 जुलाई, 30 जुलाई या 31 जुलाई। तो हर वर्ष इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे 30 जुलाई को मनाया जाता है। तो इसमें ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के नए सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस हैं म्यांमार, सिंगापुर, मॉरिशस या नेपाल। तो मॉरिशस के नए सुप्रीम कोर्ट भवन का उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी मॉरिशस सही है। ये बिल्डिंग भारत की मदद से बनाया गया है। मॉरिशस की बात करें तो मॉरिशस अफ्रीका कॉन्टिनेंट का एक देश है जिसकी राजधानी पोर्ट लुइस है। वर्तमान में मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद्र जुगनाथ हैं और मुद्रा मॉरिशस में मॉरिशियाई रुपया यूज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मूल की किस लेखिका के उपन्यास बर्न्ट शुगर को बुकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं अवनी दोषी, रीमा हुजा, डॉक्टर अदीसा दास या नासिरा शर्मा। तो अवनी दोषी जो भारतीय मूल की लेखिका हैं, इनके उपन्यास बर्न्ट शुगर को बुकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इसमें इसमें और ऑप्शंस की बात की जाए तो रीमा हुजा ने बुक लिखी है Maharana Pratap the invisible warrior और इसमें नासिरा शर्मा को व्यास सम्मान 2019 से सम्मानित किया गया था। इनकी रचना थी कागज की नाव और डॉक्टर अदिशा दास ने the Yogini poems love and life लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में लाइफ साइंस पार्क का शिलान्यास किया गया है? ऑप्शंस हैं केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका या महाराष्ट्र। तो कर्नाटका राज्य में लाइफ साइंसेस पार्क का शिलान्यास किया गया है। ये कर्नाटका के बंगलुरु में किया गया है। ये पार्क बावन एकड़ ज़मीन पर पाँच हज़ार करोड़ की लागत से बनाया जा रहा है। कर्नाटका की बात की जाए तो कर्नाटका में ही दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म हुबली में बनाया जा रहा है। हाल ही में कर्नाटका में ही बुनकर सम्मान योजना चलाई गई थी, जिसका नाम नेकारा योजना है। कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु है। कर्नाटका के वर्तमान में सीएम बी एस येदियुरप्पा हैं और गवर्नर वजुभाई वाला हैं। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.